हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रुचि अजय और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक और himachali recipe jhol pakori. ये झोल पकौड़ी मंडी में बनाई जाती है और स्पेशली श्राद्धों में। तो आज मैं आपको अपने तरीके से बहुत ही सिंपल और इजी वे में इसे बनाना बताऊंगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं इसे बनाने की। तो सबसे पहले हम बनाएंगे पकौड़ी और पकौड़ी बनाने के लिए हमें चाहिए उड़द दाल। तो मैंने यहाँ पे छिलके वाली उड़द दाल ली है, टू एंड हाफ katori. आप देख सकते हैं मेरे katori का साइज़। तो इस दाल को मैंने अच्छे से धो के रात भर पानी में भिगो के रखा था। सुबह आप उस पानी को फेंक दें और साफ़ पानी से इसको तब तक धोएं जब तक इसकी स्किन यानी कि काले रंग के छिलके इससे अलग ना हो जाएं। हमें उन्हें अलग करना है। थोड़े बहुत काले छिलके रह भी जाएं तो कोई बात नहीं। आप देख सकते हैं मेरी दाल में भी रह गए हैं। तो इस तरह से हम दाल को अच्छे से धो लेंगे पाँच से छः बार और उसके बाद हम इसको इस तरह की जो छन्नी होती है उसमें डाल के रख देंगे ताकि एक्सेस पानी इसमें से निकल जाए। दस मिनट के लिए हम इसको इस तरह से छोड़ देंगे। तो देखिए दस मिनट के बाद इस दाल से कितना पानी निकल गया है। अगर आप इस पानी के साथ इस दाल को पीस लेते तो आपका बैटर काफ़ी लूज़ हो जाता, काफ़ी पतला बैटर बनता। तो आप इस तरह से दो बैचेस में इस दाल को पीसें और अगर ज़रूरत पड़े तो एक से दो चम्मच पानी डालें। तो हमारी दाल पीस के तैयार है। ट्रेडिशनली इस दाल को ज़्यादा फेंटा नहीं जाता है, ज़्यादा मिक्स नहीं किया जाता है। इसके अंदर सिर्फ मसाले ऐड किए जाते हैं और हल्का सा मिक्स करके इसकी पकौड़ियाँ बना के तीन से चार घंटे इसे फर्मेंट होने दिया जाता है और उसके बाद इसे फ्राई कर लिया जाता है। तो हम इस तरह से पकौड़ी नहीं बनाएंगे क्योंकि काफ़ी टाइम कंज्यूमिंग है। तो मैं क्या करूँगी, इसे अच्छे से फेंटूँगी, इसे काफ़ी अच्छे से फेंटूँगी पाँच से सात मिनट ताकि ये लाइट एंड फ्लफ़ी हो जाए। तो आप इसको जितने अच्छे से मिक्स करेंगे उतनी अच्छी पकौड़ियाँ आपकी बन के आएंगी। तो आप इसे अच्छे से मिक्स करें और बहुत ही लाइट इसे बना लें। तो देखिए इसे मैं पाँच से सात मिनट तक इसी तरह से एक ही डायरेक्शन में मिक्स करूँगी। तो मेरा बैटर काफ़ी हद तक लाइट एंड फ्लफ़ी हो चुका है। अब मैं इसके अंदर कुछ मसाले डालूँगी। तो मैं इसके अंदर सबसे पहले डालूँगी चुटकी भर हींग, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का powder, आधा छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स। इसे मिक्स करेंगे और साथ ही हम इसके अंदर नमक डालेंगे। तो नमक मैं डाल रही हूँ यहाँ पे आधा छोटा चम्मच। नमक डालने से ये बैटर हमारा थोड़ा और लूज़ हो जाएगा, इस बात का आप ध्यान रखें। फिर भी अगर आपका बैटर लूज़ ना हो तो आप एक से दो चम्मच पानी डाल सकते हैं और इस कंसिस्टेंसी का आप बैटर बना लें। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसकी पकौड़ियाँ बनाएंगे। ट्रेडिशनली जो पकौड़ी बनती है उसके अंदर हम सेंटर में होल नहीं करते हैं, पर ऐसा मैं श्राद्धों में करना प्रेफर करती हूँ। बाकी दिन मैं इसके अंदर होल करके ही पकौड़ी बनाती हूँ। तो सबसे पहले अपने हाथों को हम पानी से गीला कर लेंगे, थोड़ा सा बैटर लेंगे, उसकी इस तरह से छोटी सी बॉल बनाएंगे।
अपने हाथ पे मैं इसको टैप करते फ्लैट करूँगी और इस तरह से पकौड़ी को फ्राई कर दिया जाता है, पर मैं बाकी दिनों में इसे इस तरह से होल करके, सेंटर में होल करके फ्राई करती हूँ। तो अब हमारा तेल गर्म हो गया है तो काफ़ी गर्म तेल में हम इसे डालेंगे और एक बार जब आप पकौड़ियाँ तेल में डाल दें तो इन्हें मीडियम फ्लेम पे आप फ्राई करें। तो आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया हमारी पकौड़ी तैयार हुई है। तो आप इस तरह से इसको फ्राई करते जाएँ और बीच में से फ्लिप करें। आप अपनी पकौड़ियों को मीडियम हाई फ्लेम पे ही कुक करें। अगर आप हाई फ्लेम पे कुक करेंगे तो ये बाहर से तो पक जाएँगी पर अंदर से कच्ची रह जाएँगी, तो इस बात का आप ध्यान रखें। इसे हमें गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से फ्राई करना है और काफ़ी ज़्यादा क्रिस्प करनी है बाहर से, ताकि जब ये हमारे झोल में जाए तो झोल को ये एब्जॉर्ब करे पर मैशी ना हो, तो इस बात का आप ध्यान रखें। तो मेरी पकौड़ियाँ फ्राई हो चुकी हैं, मैं इन्हें बाहर निकाल रही हूँ। तो इसी तरह सारी पकौड़ियाँ आप फ्राई कर लें। पकौड़ी और भल्ले सेम ही होते हैं, बस फ़र्क इतना है कि हम भल्लों में छेद कर देते हैं, जैसे कि मैंने किया है, पर आपको मैंने रीज़न दे दिया है कि ऐसा क्यों किया है। तो अब हम झोल बनाते हैं, जिसके लिए मैंने यहाँ पे buttermilk यानी कि लस्सी ली है और उसके अंदर मैं one and half table spoon besan डालूँगी। और यहाँ पे जो लस्सी है मेरी, ये वन एंड हाफ़ लीटर है, तो इसके अंदर मैंने बेसन डाल दिया है। इससे ज़्यादा बेसन आप ना डालें, इसे अच्छे से हम मिक्स करेंगे। तो बेसन को इसमें अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं इसको साइड पे रख दूँगी और इसके तड़के की तैयारी करूँगी। तो इसके तड़के में जो चीज़ें जाएंगी वो इस तरह से है। यहाँ पे मैंने दो साबुत लाल मिर्च ली है, एक चौथाई चम्मच हींग है, एक छोटा चम्मच मेथी दाना है और साथ ही यहाँ पे एक चम्मच हल्दी पाउडर है, थोड़ा सा अदरक ग्रेट किया हुआ है। आप देख सकते हैं कि मैंने साबुत धनिया लिया है और उसको मैंने क्रश करके लिया है, तो ये भी यहाँ पे दो छोटे चम्मच है और नमक स्वाद के अनुसार। इसके अलावा मैंने यहाँ पे वन एंड हाफ टी स्पून इस मिक्सचर का लिया है, जिसमें मेरी बड़ी इलायची है, लौंग, धनिया, छोटा टुकड़ा दालचीनी का है। इन सबको इकट्ठे मैंने पीस लिया है, तो ये भी वन एंड हाफ स्पून मैंने लिया है। नेक्स्ट हम कढ़ाई लेंगे और उसके अंदर डेढ़ कड़छी सरसों का तेल डालेंगे। सरसों के तेल को हम अच्छे से गर्म करेंगे, इसका कच्चापन दूर हो जाए उसके बाद हम इसके अंदर साबुत लाल मिर्च डालेंगे। अगर आपके पास काली मिर्च के दाने हैं तो वो भी इस समय डाल दें। तो लाल मिर्च इस तरह से हो जाए उसके बाद आप इसके अंदर डालें हींग, साथ ही डाल दीजिए साबुत धनिया, मेथी दाना। धनिया इसमें थोड़ा ज़्यादा यूज़ होता है, धनिया का ही फ्लेवर झोल में आता है। ज़ीरा हम बिल्कुल नहीं डालेंगे इसमें। नेक्स्ट जो हमने मिक्सचर बनाया था वो हम इसमें डाल देंगे। अदरक ग्रेट की हुई, थोड़ी देर इसको भुनेंगे, ध्यान रखें मसाले आपके जले ना। और साथ ही हम डाल देंगे इसके अंदर हल्दी पाउडर। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसके बाद हम इसके अंदर डाल देंगे लस्सी, जिसके अंदर हमने अपने बेसन को मिक्स किया है। तो ये देखिए मैंने लस्सी इसमें डाल दी है और नमक स्वाद के अनुसार। सारी चीज़ें डालने के बाद आप अपनी झोल को इस तरह से कॉन्टीन्यूसली स्टिर करते रहें और हाई फ्लेम पे हमें इसे कुक करना है जब तक इसके अंदर एक उबाल ना आ जाए। साथ ही मैं इसके अंदर 300 ml पानी डालूँगी। अगर आपकी लस्सी ज़्यादा थिक है तो आप इसके अंदर थोड़ा और पानी डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे झोल में पानी इसलिए ऐड किया है क्योंकि मुझे अपनी झोल की कंसिस्टेंसी पतली चाहिए है। झोल को हम पतला ही रखेंगे इसलिए क्योंकि जब इसके अंदर मैं पकौड़ी डालूँगी तो वो पकौड़ी अच्छे से झोल को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर ले। एक बात का आप ध्यान रखें कि पकौड़ी इस तरह से क्रिस्प होनी चाहिए। जब आप इसे फ्राई करें तो इसे अच्छा क्रिस्प करें आप, क्योंकि अगर आपकी पकौड़ी इस तरह से नरम होगी, देखिए इस तरह से सॉफ्ट होगी, तो जैसे आप इसे झोल के अंदर डालेंगे ये सारा झोल अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेगी और ये टूट जाएगी, मैशी हो जाएगी। तो इस बात का आप ध्यान रखें। साथ ही मैं इसके अंदर डाल दूंगी काली मिर्च का पाउडर और इसको कुछ देर में सिमर होने दूंगी। करीब पंद्रह मिनट के लिए हम इसे अच्छे से करने देंगे ताकि हमारा झोल अच्छे से पक जाए। तो मेरा झोल तैयार हो चुका है। अब मैं इसके अंदर पकौड़ियाँ डालूंगी। तो एक एक करके आप पकौड़ी डालें। पकौड़ी डालने के बाद भी आप इसे बारह से तेरह मिनट तक कुक करें। इस तरह से पकौड़ियों को झोल में डालने से पकौड़ियाँ हमारी थोड़ी सॉफ्ट हो जाएंगी और झोल को अपने अंदर एब्जॉर्ब करना शुरू कर देंगी। तो बारह से तेरह मिनट हो चुके हैं मुझे। अब मैं अपनी गैस को कर दूंगी ऑफ़ और इसके ऊपर मैं धनिए से इसको धनिया पत्ती के साथ गार्निश करूंगी। और गैस को ऑफ़ करने के बाद हम इसे कवर कर देंगे और करीब डेढ़ दो घंटे के लिए हम इसे ऐसे ही रख देंगे। डेढ़ दो घंटे के बाद आप देखेंगे कि हमारी पकौड़ियों ने बहुत अच्छे से झोल को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लिया है। तो करीब दो घंटे के बाद मेरी झोल पकौड़ी कुछ इस तरह से दिखेगी। देखिए कितनी बढ़िया झोल पकौड़ी हमारी तैयार हुई है। तो मैं इसे गरम करूंगी और गरम-गरम आप इसे सर्व कर सकते हैं। एक बात का आप ध्यान रखें कि जैसे जैसे वक्त बीतेगा आपकी झोल पकौड़ी का जो ये झोल है ये थिक होता जाएगा। तो ये दो घंटे के बाद मेरी झोल पकौड़ी इस तरह से है। इसे मैं ऊपर से हरे धनिया से गार्निश करूंगी। मैं आपको इस पकौड़ी को ब्रेक करके भी बताती हूँ। बहुत ही सॉफ्ट और मुंह में घुलने वाली पकौड़ी बनी है और झोल इसने अच्छे से अपने अंदर एब्जॉर्ब किया है। तो आप देख सकते हैं कि अभी जो हमारा झोल है ये किस कंसिस्टेंसी का है। जैसे जैसे वक्त बीतेगा ये झोल थिक होता जाएगा। तो पाँच से छः घंटे के बाद झोल पकौड़ी थिक हो जाएगी और कुछ इस तरह से दिखेगी। तो आई होप आपको मेरी ये सिंपल सी रेसिपी पसंद आएगी और आप इसे ज़रूर ट्राई करेंगे। मंडी में मोस्टली इसे श्राद्धों में बनाया जाता है, तो आप भी इसे बनाएं और इन्जॉय करें। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.